अक्सर karele ki sabji सभी को पसंद नहीं होती, क्योंकि जब भी बनाते हैं तो karele की जो सब्ज़ी है वो बनती है कड़वी। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना कड़वाहट लगे karele ki sabji बनाने की रेसिपी, जिसे खाने के बाद बच्चे भी ना आपसे मांग मांग के खाएंगे। जिसके बाद karele ki sabji बड़े तो छोड़िए, छोटे बच्चों की भी फेवरेट होने वाली है। तो फ्रेंड, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो karele बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम karele लिए हैं, जिसे कि मैंने एक बार वॉश कर लिया था अच्छे से। और इसके बाद क्या करना है, जो karele का ऊपर और जो नीचे का हिस्सा होता है ना, इसे चाकू से कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी करेलों को जो है कट कर लिया है। तो अब करते हैं करेलों की कटिंग। तो यहाँ पे ना मैं थोड़े लंबे में जो है karele काटूंगी इस तरीके से, ताकि जो karele हैं ना वो दिखने में भी अच्छे लगे। आप चाहें तो करेलों को गोल में या फिर लंबे में भी काट सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और जब karele काटते टाइम karele के बीज आ जाएं तो इसे हाथों की मदद से निकाल लेंगे। वैसे जब karele काटते हैं ना तो ये बीज अपने आप ही जो है साइड हो जाते हैं, यानी कि निकल जाते हैं। अगर karele कच्चे होते हैं तो इसमें जो है ज़्यादा बीज नहीं होते हैं। तो इसी तरीके से बाकी सभी karele कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी करेलों को काट लिया है। इस तरीके से गोल में लंबे में काटेंगे ना तो karele देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और karele ki sabji कड़वी ना लगे तो इसके लिए सबसे ज़रूरी स्टेप है कि करेलों को काटने के बाद यहाँ पे डालेंगे हम नमक। तो आधी चम्मच मैंने यहाँ पे नमक लिया है और साथ में आधी चम्मच यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर। तो नमक और हल्दी को डालने के बाद हाथों की मदद से करेलों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि karele की जो भी कड़वाहट यानी कि कड़वा पानी जो होता है वो सारा निकल जाए। तो इसके लिए करेलों पे नमक और हल्दी को ज़रूर लगाएं और लगाने के बाद करेलों को कम से कम आधे घंटे के लिए ढक के रख दें, जिससे कि इसका सारा कड़वा पानी निकल जाए। और दूसरी तरफ यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन मीडियम साइज़ प्याज। तो यहाँ पे प्याज की जो कटिंग है वो करनी है रफली, यानी कि थोड़े चौड़े चौड़े कलियाँ काटनी है प्याज की, एकदम बारीक नहीं काटना है। karele ki sabji में जितना प्याज डलता है उतनी ही जो टेस्टी है karele ki sabji बनती है, क्योंकि प्याज से ना एक मीठापन सा आता है karele ki sabji में, जिससे कि karele ki sabji कड़वी नहीं लगती है। तो यहाँ पे मैंने सभी प्याज को काट लिया है। तो प्याज को एक तरफ रख लेंगे और यहाँ पे आधे घंटे हो चुके थे मुझे karele को ढके हुए। तो यहाँ पे देखिए karele में थोड़ी सी नमी सी आ गई है, इसमें नमक और हल्दी डाला था तो करेले ने ना पानी छोड़ दिया है। तो क्या करना है, थोड़े से karele हाथ में लेके हाथों से इस तरीके से करेलों को निचोड़ लेंगे, ताकि जो भी कड़वा पानी है karele का वो सारा निकल जाए। तो इसके लिए जो है करेलों को अच्छे से निचोड़ें और निचोड़ने के बाद करेलों को एक प्लेट में रख लेंगे। इस तरीके से karele का कड़वा पानी निकालने से जो बचा कुची कसर होगी ना कड़वेपन की karele की, वो सारी की सारी ख़त्म हो जाएगी। तो इसीलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि करेलों को अच्छे से निचोड़ लें ताकि जो कड़वा पानी है वो निकल जाए। तो इसी तरीके से बाकी सभी करेलों का जो कड़वा पानी है उसे निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने सभी करेलों का जो कड़वा पानी है उसे निकाल लिया है। तो ये देखिए यहाँ पे कितना सारा जो पानी है करेले का वो निकल रखा है कड़वा पानी। तो इस पानी को ना फेंक देना है, इसका इस्तेमाल नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए सभी करेलों को अच्छे से निचोड़ के प्लेट में निकाल लिया है। तो अब यहाँ पे करेलों को धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब बनाते हैं karele ki sabji. तो मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी थी और कढ़ाई को गर्म कर लेंगे थोड़ा सा। गर्म करने के बाद मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच डाला है सरसों का तेल। सरसों के तेल में karele ki sabji बहुत अच्छी बनती है। आप चाहे तो सरसों का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं या जो भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल करते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल जैसे ही गर्म हो गया था तो मैंने यहाँ पे आधी चम्मच जीरा डाला है और आधी चम्मच सौंफ डाला है। साथ में एक कटी हुई हरी मिर्च और उसके बाद 10 सेकंड के लिए इन्हें तेल में पका लेंगे। पकाने के बाद यहाँ पे जो हमने प्याज काट के रखे थे ना, इसे तेल में डाल देंगे और गैस का जो फ्लेम है उसे हाई रखना है। हाई फ्लेम पे ही यहाँ पे प्याज को भूनना है। यहाँ पे प्याज को तब तक भूनना है जब प्याज का जो कलर है ना हल्का सा चेंज हो जाए, यानी कि पिंकिश सा हो जाए, तब तक यहाँ पे प्याज को भूनना है। इससे ज़्यादा यहाँ पे प्याज को नहीं भूनेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जो प्याज है वो भुन चुका है। इतना ही यहाँ पे प्याज को भुनना है, इससे ज़्यादा प्याज को नहीं भुनेंगे। तो अब यहाँ पे डालेंगे कटे हुए करेले। करेले डालते टाइम गैस का फ्लेम मीडियम पे रखें और जब करेले डल जाए तो उसके बाद गैस का फ्लेम हाई कर दे और हाई फ्लेम पे ही यहाँ पे करेलों को प्याज के साथ पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। इस तरीके से जो बचा कुची कसर रह जाती है करेले में, अगर हल्की सी भी कड़वाहट वाली कसर रह जाती है ना तो वो नहीं रहेगी। तो इसलिए यहाँ पे करेलों को हाई फ्लेम पे भूनें दो से तीन मिनट के लिए। और दो से तीन मिनट बाद यहाँ पे डालेंगे आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर। यहाँ पे करेलों को हल्दी और लाल मिर्च पाउडर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए करछी को चला लेंगे। और अब यहाँ पे गैस का फ्लेम कर देना है मीडियम पे। मीडियम फ्लेम पे ही अब यहाँ पे karele ki sabji को हमने पकाना है। तो यहाँ पे देखिए लाल मिर्च और हल्दी पाउडर करेले में अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब डालेंगे यहाँ पे नॉर्मल मसाले। तो आधी चम्मच मैंने यहाँ पे नमक लिया है, नमक स्वाद अनुसार ही लेंगे। बस इस बात का ध्यान रखना है, पहले भी हमने यहाँ पे नमक मिला रखा है करेलों में, तो इसलिए नमक उसी के अकॉर्डिंग रखें। और साथ में मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और एक चौथाई के करीब यहाँ पे डाला है लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच के करीब यहाँ पे डाला है सौंफ पिसा हुआ। तो सौंफ डालना ना बहुत ज़रूरी है karele ki sabji में। सौंफ डालने से करेले की जो सब्जी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जब सभी मसाले करेले में अच्छे से मिक्स हो जाए तो यहाँ पे करेलों को ढक के पका लेंगे आठ से दस मिनट के लिए। और यहाँ पे ना करेलों को बीच बीच में चलाते रहिए ताकि जो करेले हैं वो कढ़ाई पे चिपके ना, क्योंकि यहाँ पे मैंने तेल का इस्तेमाल भी कम करा है तो इसलिए यहाँ पे करेलों को बीच बीच में चलाते रहें। तो क्या करना है, यहाँ पे अब डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर से करेले का जो स्वाद है एकदम लाजवाब हो जाता है। तो जब करेले यहाँ पे 90% पक जाए ना तब यहाँ पे आमचूर पाउडर डालना है, उससे पहले नहीं डालेंगे। तो बस आमचूर पाउडर को डालने के बाद यहाँ पे करेलों को फिर से दो मिनट के लिए पका लेंगे ढक के।
और जब दो मिनट हो जाए तो ढक्कन हटाएंगे और फिर से करेलों को करछी से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो karele ki sabji है ना हमारी बनके तैयार हो गई है। karele ki sabji बनाने में मुझे बारह से पंद्रह मिनट का ही टाइम लगा है। इतनी जल्दी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो आप एक बार मेरे कहने पे इस तरीके से karele ki sabji ज़रूर बनाइएगा, आपको कड़वे नहीं लगेंगे और खाने के बाद ना सब्ज़ी आपकी फेवरेट होने वाली है। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।